नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम इंदरजीज सिंग है, मैं दिल्ली विश्विद्याले में जनलिजम का प्राध्यापक हूँ आज मैं आपके लिए पढ़ने जा रहा हूँ पाश की एक कविता, जिसका शीशक है, मैं पूछता हूँ अगर आपको हमारा काम अच्छा लगता है, तो हमारे वीडियोज को लाइक करें, शेयर करें, और हमारे चैनल का विता बोल को सब्सक्राइब करें मैं पूछता हूँ पाश मैं पूछता हूँ आसमान में उड़ते हुए सूरग से, क्या वक्त इसी का नाम है, कि घटनाएं कुचलती चली जाएं, मस्थ हाती की तरह, एक पूरे मनुष्य की चेतना, कि हर प्रशन काम में लगे जिस्म की गलती ही हो क्यूं सुना दिया जाता है हर बार पुराना चुटकुला, क्यूं कहा जाता है कि हम जिन्दा है, जरा सोचो कि हम में से कितनों का नाता है, जिन्दगी जैसी किसी चीज के साथ, रब की वो कैसी रहमत है, जो कनक भोते फटे हुए हाथों, और मंडी के बीचों बीच तख्त पोश पर फैली हुई मांस की उस पिलपिली धेरी पर एक ही समय होती है, आखिर क्यों बैलों की घंटियां और पानी निकालते इंजन के शोर में गिरे हुए चेहरों पर जम गई है एक चीखती हुई खामोशी, कौन खा जाता है तलकर, मशीन में चारा डाल रहे कुत्रे हुए अर्मानों वाले डोरों की मचलिया, क्यों गिर गिराता है मेरे गाउं का किसान, एक मामूली से पुलिस ये क्या, क्यों किसी दर्डे जाते आदमी के चौकने के लिए हर वार को कविता कह दिया जाता है, मैं पूछता हूँ आसमान में उड़ते हुए सूरत से, क्यों किसी दर्डे जाता है,